हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारी इस यूटूब के चैनल में तो अगर आपके पास कोई सभी रेडमी का फोन है, स्वामी का फोन है तो उसमें आप कैसे SIM card and mobile network setting करेंगे वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो अगर आपको बहुत ही ज़ादा network वगरा का issue आता है अगर आपके फोन पर SIM card वगरा सो नहीं होता है तो फिर आपको SIM card से related कोई भी problem आ रही है तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप उसको सही कर सकते है तो चलिए मैं आपको बताता हूँ तो यहाँ पर आपको सबसे पहले setting को open कर लेना है setting को open करने के बाद यहाँ पर आपको जो है चौते नंबर पर यहाँ पर आपको SIM card and mobile network करकी option आता है तो यहाँ पर आपको click करना है यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो फिर यहाँ पे आपको अपना sim select कर लेना है जो भी sim में आप यहाँ पे setting करना चाहते हैं उसको तो यहाँ पे आपको इस तरीके से दिखाए दिते हैं तो यहाँ पे आपको ज़्यादा कुष settings नहीं करनी है बच आपको दो-तिन सेटिंग कर लेनी है यहाँ पे आपको Access Point Name पे जाना है और यहाँ पे आपको सबसे नीचे में यह वाला उप्सोन आता है Recent का तो आपको यहाँ पे क्लिक करके इसको जो है recent कर लेना है मतलब की जो आपके phone पर APN सेटिंग रहेगा वो recent हो जाएगा अगर आप recent पे क्लिक करेंगे तो तो यह जो APN सेटिंग होता है वो क्या होता है वो भी मैं आपको बता देता हूँ तो गाईस जो internet चलता है वो APN सेटिंग के वजएसे ही चलता है इसमें जो है बहुत सारी जो है यहाँ पे जो सेटिंग सेटिंग है वो रहता है APN सेटिंग आप चाहे तो खुद से एक बार एक new APN क्रेट कर सकते हैं बद आपको पता होना चाहिए लेकिन अगर आपको पता नहीं है तो आप simply से recent करिए तो automatically एक new APN क्रेट हो जाएगा उसके बाद जो है आपको यहाँ पे mobile network वाले option पे जाना है और यहाँ पे आने के बाद आपको automatically select network को जो है enable कर लेना है इससे जो है क्या होगा कि आपके phone पर जो है network automatically select हो जाएगा आपको जो है बार-बार problem नहीं आएगी तो आप उसको enable करके रखिए और हाँ यह वाला जो setting है न उसको भी आप enable कर दीजिए अपने phone में इससे क्या होगा अगर आप किसी को call पे बात करते हैं और उस time पे आपके phone पर network नहीं चलता है तो वो जो है चलने लगता है अगर आप इसको on करेंगे तो आप call करते time भी जो है internet को use कर पाएंगे तो आपको इसको on कर ले रहे हैं तो बस आपको इतना ही setting करना है गाईस उसके बाद आपकी जो problem रहेगी वो यहाँ पे solve हो जाएगी तो अगर यह video आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को subscribe भी कर लीजिए